हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? फ्रेंड, आज मैं बहुत ही सुंदर अंगूठे वाली लेडीज़ या गर्ल्स सॉक्स बनाने जा रही हूँ, जिसको बनाना बहुत आसान है, बहुत जल्दी बन जाती है, देखने में सुंदर लगती है, वूल भी बहुत कम लगती है। फ्रेंड, इस सॉक्स को बिगनर्स भी बहुत आसानी से बना लेंगे। फ्रेंड्स, मैंने ये दो कलर लिए हैं, कलर्स आप अपनी पसंद का कोई भी ले सकते हैं। मैंने एक वाइट कलर लिया, एक मैंने ये डिज़ाइनर वूल ली है। ये मार्केट में बड़ी आसानी से मिल जाती है। अगर आपके पास नहीं है तो आप रेगुलर वूल, जैसे मैंने वाइट कलर की लिया, आप इसके साथ कोई और कलर वाली वूल भी ले सकते हैं। वैसे तो ये मार्केट में बड़ी आसानी से मिल जाती है। ये वर्धमान की थ्री प्लाई की वूल है, दस नंबर की सिलाई ली है। और फ्रेंड, मैंने ये पचास फंदे डाले हैं। ये देखिए, दो चार छः आठ दस बारह चौदह सोलह अठारह बीस बाईस चौबीस छब्बीस अट्ठाईस तीस बत्तीस चौंतीस छत्तीस अठतीस चालीस बयालीस चौतालीस छियालीस अड़तालीस और दो पचास, पचास फंदे डाले हैं। फ्रेंड, सीधी साइड उल्टी साइड दोनों साइड से उल्टा उल्टा बुनते फिर मैंने इसकी एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह पलवाइस रो की हैं। हर रो में छः छः सिलाइयाँ की हैं। तो वाइट कलर की एक दो तीन चार पाँच छः पलवाइस रो बनाई है। और डिज़ाइनर वूल की ये देखिए, ये डिज़ाइनर वूल है फ्रेंड, ये बहुत अच्छे लगते हैं। एक दो तीन चार पाँच छः, छः इसकी मैंने रो बनाई है। तो हर रो में फ्रेंड्स छः छः सिलाइयाँ की हैं, तो तीन तीन पलवाइस रो बनाई है। पहले फ्रेंड्स ये बता देती हूँ ये मैंने कैसे बनाया, ताकि जो बिगिनर्स हैं वो भी बड़े आसानी से बना लेंगे। फ्रेंड दस फंदों पे मैं आपको बता देती हूँ, सभी फंदों को हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। पहली सिलाई कंप्लीट होगी फ्रेंड्स सीधी साइड से, उल्टी साइड से पहला फंदा उतार लेंगे या बुन लेंगे। अब फिर सभी फंदों को हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। अब तीसरी सिलाई सीधी साइड से पहला फंदा उतार लेंगे या बुन लेंगे। अब फिर सभी फंदों को हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। फ्रेंड हमने सीधी साइड उल्टी साइड दोनों साइड से उल्टा उल्टा बुनना है। फ्रेंड इसकी टोटल पांच सिलाइयाँ करके फ्रेंड्स फिर मैं आपको दिखाती हूँ। ये तीसरी सिलाई हमारी ये चल रही है। फ्रेंड ये देखिए दो पलवाइस रो बन गई है, क्योंकि अगर हम सीधी साइड उल्टी साइड दोनों साइड से उल्टा उल्टा बुनते हैं तो हमारी एक पलवाइस रो बनती है। तो फ्रेंड एक दो दो पलवाइस रो बन गई है। एक हमने जो पांचवी सिलाई सीधी साइड से हमने सभी फंदों को उल्टा उल्टा बुना है। अब हम उल्टी साइड पे हैं, उल्टी साइड पे हम वूल चेंज करेंगे। सभी फंदों को फ्रेंड्स हम उल्टा उल्टा बुनेंगे।
हमने एक सिलाई कंप्लीट कर ली है। अब सीधी साइड से दूसरी सिलाई है। ये देखिए फ्रेंड, रेड कलर की एक दो तीन, तीन पलवाइस रो बनी है। इस कलर के भी फ्रेंड्स मैंने दो सिलाइयाँ कंप्लीट कर ली है। टोटल हम इसकी छः सिलाइयाँ कंप्लीट करेंगे। तो ये छः सिलाइयाँ कंप्लीट करके फ्रेंड्स फिर मैं आपको दिखाती हूँ। तो फिर मैंने इस कलर की भी छः सिलाइयाँ कंप्लीट कर ली है। तो यहाँ पे एक दो तीन, तीन पलवाइस रो बनी है। अब हम उल्टी साइड पे हैं। उल्टी साइड पे हम क्या करेंगे, वूल चेंज करेंगे। सभी फंदों को हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। फ्रेंड अब हमने क्या करना है, हमने हर कलर की छः छः सिलाइयाँ करनी है। तो यहाँ पे तीन तीन पलवाइस रो बनेगी, वूल उल्टी साइड से हमने चेंज करनी है। फ्रेंड फर्स्ट टाइम मैंने पांच सिलाइयाँ करने के बाद छठी सिलाई उल्टी साइड से मैंने वूल चेंज की थी, क्योंकि मैंने सीधी साइड से पहली सिलाई की थी, तो उल्टी साइड से फिर मैंने छठी सिलाई पे वूल चेंज की है। अगर आप उल्टी साइड से पहली सिलाई करते हैं तो आप छः सिलाइयाँ करने के बाद उल्टी साइड से आप वूल चेंज करेंगे। ये डिपेंड करता है आपने फंदे कैसे डालने हैं। अब इसका नाप लेने का तरीका मैं बता देती हूँ कि हमने कितनी लेंथ रखनी है। ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे हम एड़ी रखेंगे इस तरह से, हल्का सा खींचेंगे, ज़्यादा नहीं खींचना, थोड़ा सा खींचेंगे। ये देखिए जहाँ से पैर का अंगूठा स्टार्ट होता है वहाँ तक इसको नाप लेंगे तो ये पैर की लंबाई हो जाएगी। अब हम उल्टी साइड पे हैं, उल्टी साइड पे पहले वूल चेंज करेंगे। ये डिजाइनर वूल को मैंने कट कर दिया। उल्टी साइड से अब सभी फंदों को हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। उल्टा उल्टा बुन के फ्रेंड्स हम ये पूरी रो कंप्लीट करके हम सीधी साइड पे आएंगे। फ्रेंड्स सीधी साइड पे आ गए। सीधी साइड पे क्या करेंगे, अब हम थंब और फिंगर बनाएंगे। फ्रेंड्स मैं यहाँ पे थंब बनाऊंगी, यहाँ पे फिंगर बनाऊंगी। जब हम दूसरी jurab बनाएंगे तो यहाँ पे फिंगर बनाएंगे, यहाँ पे हम थंब बनाएंगे। ये टोटल पचास फंदे हैं, तो अट्ठारह फंदे मैं थंब के लिए रखूंगी, बत्तीस फंदे मैं फिंगर के लिए रखूंगी। सीधी साइड उल्टी साइड दोनों साइड से उल्टा उल्टा बुनते थे। अब हम सीधी साइड उल्टी साइड दोनों साइड से उल्टा उल्टा नहीं बुनेंगे। अब सीधी साइड से सीधा, उल्टी साइड से उल्टा बुनेंगे। पहला फंदा उतार लेंगे, इस फंदे को काउंट करेंगे, एक दो तीन चार पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सतारह, अठारह। अठारह फंदे फ्रेंड मैंने बुन लिया थंब के लिए। ये देखिए फ्रेंड, दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, सोलह, अठारह, बीस, बाईस, चौबीस, छब्बीस, अट्ठाईस, तीस, बत्तीस। बत्तीस फंदे हम फिंगर के लिए रखेंगे, लेकिन इनको अभी नहीं बुनेंगे, इनको हम बाद में बुनेंगे, यहीं से उल्टा देंगे। अब इन्हीं अठारह फंदों को फ्रेंड्स हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। उल्टा उल्टा बुन के फ्रेंड्स हम पूरी रो कंप्लीट करके हम सीधी साइड पे आएंगे। फ्रेंड्स सीधी साइड पे आ गए हैं, सीधी साइड पे पहला फंदा उतार लेंगे। अब फिर सभी फंदों को हम सीधा सीधा बुनेंगे। फिर हमने क्या करना है, हमने इन्हीं अठारह फंदों को सीधी साइड से सीधा, उल्टी साइड से उल्टा बुनना है। हमने इसकी टोटल सोलह सिलाइयाँ करनी है। तो सोलह सिलाइयाँ कंप्लीट करने के बाद फ्रेंड्स फिर मैं आपको दिखाती हूँ। फ्रेंड मैंने सोलह सिलाइयाँ कंप्लीट कर ली हैं, देखिए नाप के दिखा देती हूँ। तो फ्रेंड ये दो इंच है, या फिर फ्रेंड्स आप यहाँ से पैर का अंगूठा स्टार्ट होता है वहाँ से लेके यहाँ तक नाप लीजिए, तो ये पैर के अंगूठे की लंबाई हो जाएगी। अब हम दो फंदों का एक करेंगे, एक फंदा ऐसे बुन लेंगे, दो फंदों का एक करेंगे, एक फंदा हम बुन लेंगे, फिर दो फंदों का एक करेंगे, एक फंदा बुन लेंगे। इसी तरह से हमने पूरी सिलाई कंप्लीट करनी है। उल्टी साइड पे आ गए हैं फ्रेंड, उल्टी साइड पे हमने कोई फंदा कम नहीं करना, सभी फंदों को फ्रेंड्स हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। फिर अब हम क्या करेंगे, ये पहला फंदा है, इसके ऊपर से सारे फंदे हम गिरा देंगे। एक बार इस फंदे को बुन लेंगे।
ये देखिए फ्रेंड, अंगूठा बनकर तैयार हो गया है। अब हम फिंगर वाला पार्ट बनाएंगे। सबसे पहले हम सीधी साइड से वूल लगाएंगे। सभी फंदों को फ्रेंड्स हम सीधा सीधा बुनेंगे। सीधा सीधा बुन के फ्रेंड्स हम ये पूरी रो कंप्लीट करके हम उल्टी साइड पे आएंगे। उल्टी साइड पे आ गए हैं। उल्टी साइड पे क्या करेंगे, ये टोटल हमारे बत्तीस फंदे हैं, तो पंद्रह फंदे हम उल्टे उल्टे बुनेंगे। पहला फंदा उतार लेंगे, इस फंदे को काउंट करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह। पंद्रह फंदे हमने उल्टे उल्टे बुन लिए। इस साइड भी पंद्रह फंदे रखेंगे फ्रेंड्स, दो चार छः आठ दस बारह चौदह पंद्रह। तो पंद्रह फंदे फ्रेंड्स इस साइड है, तो लास्ट में दो फंदे रह गए, दो फंदों का एक कर देंगे। ये सेंटर का फंदा आ गया। उसके बाद फिर पंद्रह फंदों को हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। उल्टा उल्टा बुन के फ्रेंड्स पूरी रो कंप्लीट करके हम सीधी साइड पे आएंगे। सीधी साइड पे आ गए फ्रेंड्स, सीधी साइड पे पहला फंदा उतार लेंगे। अब सभी फंदों को हम सीधा सीधा बुनेंगे। सीधी साइड पे हमने कोई भी फंदा कम नहीं करना, सभी फंदों को सीधा सीधा बुन के पूरी रो कंप्लीट करके हम उल्टी साइड पे आएंगे। फिर उल्टी साइड पे आ गए। उल्टी साइड पे क्या करेंगे, पहले हमने पंद्रह फंदे बुने थे, अब बुनेंगे चौदह फंदे। पहला फंदा उतार लेंगे, इस फंदे को काउंट करेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह। चौदह फंदों को उल्टा उल्टा बुन लिया। ये पंद्रहवां फंदा है, ये सेंटर का फंदा है जो हमने दो फंदों का एक किया था, एक फंदा इस साइड से लेंगे, तो तीन फंदों का हम एक कर देंगे। इस साइड देखिए फ्रेंड, दो चार छः आठ दस बारह चौदह, चौदह फंदे इस साइड है, तो हम इन फंदों को हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। उल्टा उल्टा बुन के फ्रेंड्स पूरी रो कंप्लीट करके सीधी साइड पे आएंगे। सीधी साइड पे सभी फंदों को हम सीधा सीधा बुनेंगे, कोई फंदा कम नहीं करना। सभी फंदों को सीधा सीधा बुन के पूरी रो कंप्लीट करके हम उल्टी साइड पे आएंगे। फ्रेंड उल्टी साइड पे आ गए हैं। पहले हमने पंद्रह फंदे बुने, फिर चौदह, अब बुनेंगे तेरह फंदे। पहला फंदा उतार लेंगे, इस फंदे को काउंट करेंगे, एक दो तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह। तेरह फंदे उल्टे उल्टे बुन लिए। ये चौदह फंदा है, ये सेंटर का फंदा, तीन फंदों का एक करते हैं, एक फंदा इस साइड से लेंगे। तो हम क्या करेंगे, तीन फंदों का एक करेंगे। यहाँ देखिए फ्रेंड, दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, तेरह, तेरह फंदे इस साइड है। तो इन फंदों को फ्रेंड्स हम उल्टा उल्टा बुनेंगे। उल्टा उल्टा बुन के फ्रेंड्स पूरी रो कंप्लीट करके हम सीधी साइड पे आएंगे। सीधी साइड पे सभी फंदों को सीधा सीधा बुनेंगे, कोई फंदा कम नहीं करना। सभी फंदों को सीधा सीधा बुन के पूरी रो कंप्लीट करके फिर हम उल्टी साइड पे आएंगे। फिर हमने क्या करना है, हमने जैसे पहले पंद्रह फंदे बुने, फिर चौदह, तेरह, फिर बुनेंगे बारह, ग्यारह, दस, नौ, यानी हर उल्टी साइड पे हम एक फंदा कम बुनेंगे। सेंटर में एक फंदा इस साइड से, एक फंदा इस साइड से लेंगे, एक फंदा सेंटर का, तीन फंदों का एक करेंगे। तो दोनों साइड एक एक फंदा कम होगा और दोनों साइड फंदे बराबर चलेंगे। सीधी साइड से हमने कोई फंदा कम नहीं करना, सभी फंदों को हमने सीधा सीधा बुनना है। ये फंदे हम तब तक कम करेंगे जब तक कि टोटल हमारे पास पंद्रह फंदे नहीं रह जाते। तो फ्रेंड लास्ट में दो, चार, छः, आठ, दस, बारह, चौदह, पंद्रह, पंद्रह फंदे रह गए हैं और फ्रेंड इस तरह से फली बनेगी। अब हम सभी फंदों को बंद कर देंगे। दो फंदों का एक किया, इस फंदों की सिलाई में लिया, दो फंदों का एक किया, इस फंदों की सिलाई में लिया। इस तरह से फ्रेंड्स हम सभी फंदों को यहाँ तक बंद कर देंगे। फ्रेंड फिंगर वाला पार्ट भी हमने कंप्लीट कर लिया है। फ्रेंड हमने थंब और फिंगर दोनों पार्ट कंप्लीट कर लिए हैं। इस तरह से ये सॉक्स दिखाई देगी। अब इस सॉक्स की हम सिलाई करेंगे। फिर ये थंब है, थंब वाले पार्ट को इस तरह से फोल्ड कर लेंगे क्योंकि उल्टी साइड से सिलाई करनी है। यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई करेंगे। इसके बाद फिर हम फिंगर वाले पार्ट को इस तरह से फोल्ड कर लेंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक, फिर यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई करेंगे।
तो फ्रेंड अंगूठे वाले पार्ट की मैंने सिलाई कर ली है, अब फिंगर वाले पार्ट की सिलाई करेंगे।
फिर मैंने फिंगर वाले पार्ट की भी सिलाई कर ली है। अब हम क्या करेंगे, अब इन दोनों को हम ज्वाइंट करेंगे। फिर मैंने दोनों पार्ट को ज्वाइंट कर लिया है। अब हम क्या करेंगे, जितना पैर डालने के लिए चाहिए उतना रख के बाकी यहाँ पे हम सिलाई कर देंगे। तो फिर मैंने यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई कर ली है। ये मैंने पैर डालने के लिए छोड़ दिया। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई करेंगे। फिर मैंने यहाँ से लेके यहाँ तक भी सिलाई कर ली है। अब इस सॉक्स को हम सीधा करेंगे।
अब यहाँ पे हम बीडिंग करेंगे।
जहाँ से हमने सिलाई की है वहाँ से हम शुरू करेंगे। तीन चेन लगाएंगे, वहीं पे करेंगे हम दो बार डबल crochet, फिर एक दो तीन, तीन पर्ल वाइज रो छोड़ेंगे। नेक्स्ट पे करें हम स्लिप स्टिच, फिर तीन चेन लगाएंगे, वहीं पे करेंगे हम दो बार डबल crochet, चेन को डबल crochet में ले लिया तो ये हो गए तीन बार डबल crochet. फिर एक दो तीन, तीन पर्ल वाइज रो छोड़ेंगे, यहाँ पे करेंगे हम स्लिप स्टिच, फिर तीन चेन लगाएंगे, फिर वहीं पे करेंगे हम दो बार डबल crochet, तो ये हो गया तीन बार डबल क्रोशिया, क्योंकि चेन को डबल क्रोशिया में ले लिया। फिर यहाँ पे करेंगे हम स्लिप स्टिच इस तरह से। यहाँ पे आप अपनी पसंद की भी बीडिंग कर सकते हैं। तो इस तरह से पूरे सॉक्स पे हम यहाँ तक बीडिंग कर लेंगे। तो फिर मैंने ये बीडिंग भी कंप्लीट कर ली है। अब इस सॉक्स में कितनी वूल लगी है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। फ्रेंड 26 ग्राम वूल में ये हमारी सॉक्स बनकर तैयार हो गई है। दोनों सॉक्स में सिर्फ 52 यानी बावन ग्राम वूल लगेगी। इसके साथ ही फ्रेंड्स बहुत ही सुंदर ये डिजाइनर वूल से बहुत ही सुंदर अंगूठे वाली लेडी या गर्ल्स सॉक्स बनकर तैयार हो गई है। फ्रेंड पीछे की साइड इस तरह से दिखाई देगी, नीचे की साइड फ्रेंड इस तरह से दिखाई देगी। ये सॉक्स छः और सात फुट साइज वालों को बड़े आराम से आ जाएगी। फ्रेंड अगर आप इसमें बड़ा साइज बनाना चाहते हैं तो दो फंदे बढ़ा लीजिए, ये पलवाई रो आप बढ़ा लीजिए। अगर छोटा साइज बनाना चाहते हैं तो दो फंदे कम कर लीजिए और ये एक जो ये रो है पलवाइस की, ये आप कम कर दीजिए तो आपका छोटा साइज बन जाएगा। तो फ्रेंड वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। सब्सक्राइब के साथ बेल बटन को दबाना मत भूलिए ताकि जो मेरे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।